दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। और आज है 14 अप्रैल 2020, महत्वपूर्ण परीक्षाओं से जुड़ी खबरें, करंट अफेयर्स देखेंगे। 14 अप्रैल की बात करें तो आज है अंबेडकर जयंती। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म आज ही के दिन हुआ था, 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में। कहाँ हुआ था? ये हुआ था महू नामक नामक एक स्थान पे, जो कि तत्कालीन अर्थात ब्रिटिश जो राज्य था उसमें मध्य प्रांत कहा जाता था, मध्य प्रांत में स्थित था, जो कि आज मध्य प्रदेश कहा जाता है। और महू को अब डॉक्टर अंबेडकर नगर उनके नाम पर ही कहा जाता है। ठीक है, इनकी मृत्यु 6 दिसंबर 1956 को नई दिल्ली में हुई थी। वहीं पर इनका जो है एक स्मारक है, लेकिन इनका समाधि स्थल जो है वो मुंबई में है, जिसको चैत्य भूमि के नाम से जाना जाता है। अगर इनके पर्सनल लाइफ के बारे में बात करें तो इनकी पत्नी का नाम, जो पहली पत्नी थी उनका नाम रमाबाई अंबेडकर था। उनका निधन हो गया था 1935 में। उसके बाद उन्होंने कुछ समय बाद, कुछ वर्षों बाद डॉक्टर सविता अंबेडकर से शादी कर ली थी। ठीक है ना। और इनके बच्चे, जो इनका बेटा था, इनका नाम यशवंत अंबेडकर था। 1990 में इनको भारत रत्न का पुरस्कार दिया गया था भारत सरकार के द्वारा। इनके पिता और माता का नाम भी कभी पूछ सकता है तो याद रखिएगा, रामजी मालोजी सकपाल इनके पिता थे, जो कि सैनिक छावनी में सूबेदार के पद पे ये जो है नियुक्त तो नहीं है, मतलब ये प्रमोट होकर के सूबेदार बन गए थे। इसके अलावा इनकी माता का नाम भीमाबाई था, ठीक है, और ये उनकी चौदहवीं संतान थे और अंतिम संतान थे। इनकी जाति के नाम पे पूछा जाता है, हिंदू महार जाति से संबंधित थे। काफ़ी छुआछूत इस जाति से किया जाता था। काफ़ी इन्होंने बचपन में ये सब देखा और काफ़ी उपेक्षित हुए, जिससे इन्होंने प्रण लिया था कि मैं सामाजिक जो है बदलाव लाऊँगा, सामाजिक परिवर्तन लाऊँगा और दलितों का उत्थान करूँगा ताकि ये छुआछूत का जो दंश है ये ना झेलना पड़े। इसके लिए इन्होंने ढेर बहुत सारा अध्ययन किया। इनकी मदद भी कुछ लोगों ने की, कुछ उस समय के राजा थे जैसे शाहू जी थे, उन्होंने इनकी पढ़ाई में हेल्प की, विदेश जाने में हेल्प की। ये बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, इन्होंने ढेर सारी डिग्रियां हासिल की और न सिर्फ डिग्रियां हासिल की बल्कि उनका अध्ययन किया। इनकी पुस्तकालय में लगभग जो निजी पुस्तकालय थी उसमें पचास हज़ार से अधिक पुस्तकें थी। इन्होंने खुद बहुत सारी पुस्तकें लिखी जिनका काफ़ी का नाम ही लोगों को नहीं पता। ठीक है, कोलंबिया यूनिवर्सिटी से लेकर के लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स तक इन्होंने अर्थशास्त्र और अन्य विषयों की डिग्री ली। ठीक है, तो ये एक प्रमुख विधिवेत्ता के साथ साथ अर्थशास्त्री भी थे, राजनीतिज्ञ भी थे और महान समाज सुधारक थे। दलित चेतना और उत्थान के लिए ही नहीं कार्य किया उन्होंने, लेकिन इनको चूंकि राजनीति हो गई बाद में, ठीक है, राजनीतिक दल भी इनके नाम से बन गए, इनके नाम का इस्तेमाल गलत इस्तेमाल करने के लिए। लेकिन इन्होंने सिर्फ दलित चेतना के लिए और उत्थान के लिए नहीं बात की थी, इन्होंने श्रमिक, किसान, महिला अधिकार और अन्य जो पीड़ित वर्ग है उसकी आवाज़ इन्होंने उठाई थी। और लेकिन वो आवाज़ों के बारे में बात नहीं होती, सिर्फ एक दलित चेतना से ही इनको जोड़कर देखा जाता है। हालांकि इनको व्यापक रूप से ही देखा देखा जाना चाहिए, तभी इनको वो सम्मान मिल पाएगा। लेकिन ये विडंबना है कि बाबा साहब अंबेडकर को सिर्फ एक ही जाति से जोड़ दिया गया और वहीं तक इनको सीमित कर दिया गया। कहीं ना कहीं उनके नाम का एक राजनीतिक प्रोपेगेंडा बनाया गया है और वो चल भी रहा है। ये स्वतंत्र भारत के पहले विधि व न्याय मंत्री थे, ये तो आपको मालूम मालूम ही होगा। भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है इनको। प्रारूप समिति जो थी संविधान की प्रमुख समिति थी, उसके ये अध्यक्ष थे। ये उनकी कुछ पुस्तकें हैं और विभिन्न वर्षों में इन्होंने लिखी थी। पुस्तकों के बारे में अक्सर बाबा साहब अंबेडकर के पूछा जाता है, याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रीय अंश, भारत में जातियां और उनका मशीनीकरण, भारत में लघु कृषि और उनके उपचार, मूल नायक, ये साप्ताहिक था, एक अखबार टाइप का था, ये निकालते थे 1920 में इन्होंने शुरू किया था। ब्रिटिश भारत में साम्राज्यवादी वित्त का विकेंद्रीकरण, रुपए की समस्या, द प्रॉब्लम ऑफ रुपीज इन्हीं की पुस्तक थी, कई बार पूछा जा चुका है। उद्धव और समाधान, ब्रिटिश भारत में प्रांतीय वित्त का अभ्युदय, बहिष्कृत भारत, ये साप्ताहिक था। जनता, ये भी साप्ताहिक था। जाति का उच्छेद, अनहिलिएशन ऑफ कास्ट जिसको कहते हैं, ये इंग्लिश में भी पूछा जाता है। संघ बनाम स्वतंत्रता, पाकिस्तान पर विचार, श्री अभी हाल ही में एपीओ के एग्जाम में पूछा गया था ये। श्री गांधी एवं अछूतों की विमुक्ति, रानाडे गांधी और जिन्ना इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है। कांग्रेस और गांधी ने अछूतों के लिए क्या किया, ये इनका एक मूल्यांकन वाला पुस्तक था, बहुत बढ़िया पुस्तक इन्होंने लिखी थी। शूद्र कौन और कैसे, महाराष्ट्र भाषाई प्रांत, भगवान बुद्ध और उनका धर्म, तो ये इनकी अंतिम पुस्तक थी, भगवान बुद्ध और उनका धर्म। यहाँ पर यह बताना जरूरी है कि बाबा साहब के निजी पुस्तकालय राजगृह जिसको कहा जाता है, महत्वपूर्ण है ये, में पचास हजार से भी अधिक उनकी किताबें थी और यह विश्व का सबसे बड़ा निजी पुस्तकालय था। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कुल चौंसठ विषयों में मास्टर थे। वे हिंदी, पाली, संस्कृत, अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, मराठी, पर्शियन और गुजराती जैसे नौ भाषाओं के जानकार थे। इसके अलावा उन्होंने लगभग 21 साल तक विश्व के सभी धर्मों की तुलनात्मक रूप से पढ़ाई की। डॉक्टर अंबेडकर की किताबें वर्तमान में भारत में अब से सबसे अधिक बिकने वाली किताबों में गिनी जाती हैं।
डीडी रेट्रो, ये डीडी रेट्रो क्या है? तो नया चैनल है जो कि शुरू किया गया है प्रसार भारती के द्वारा। प्रसार भारती ये क्या है? प्रसार भारती दोस्तों ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया भी इसको कहा जाता है। ये भारत का सार्वजनिक प्रसारण संस्था है, एकमात्र सार्वजनिक प्रसारण संस्था है भारत की। इसके अंतर्गत दूरदर्शन और आकाशवाणी आते हैं, ठीक है। इनके संचालन, इनका संचालन ये करता है, इनमें प्रसारण संबंधी जो चीजें हैं देखता है। इसका गठन 23 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को हुआ था, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो इसने डीडी रेट्रो शुरू, शुरू किया है, एक नया चैनल है। इसमें जो क्लासिकल, जो पुराने क्लासिकल जैसे रामायण हो गया और महाभारत हो गया, चाणक्य हो गया, जो क्लासिकल जो धारावाहिक आते थे उनको दोबारा दिखाए जाने के लिए इसको, इस चैनल को इन्होंने शुरू किया है। निश्चित रूप से इसके पीछे जो अभी हाल ही में डी डी वन में रामायण और विभिन्न कार्यक्रम शुरू किए गए हैं, उसकी जो रेटिंग है वो देख करके ऐसा किया जा रहा है। तो इसके अलावा युक्ति, युक्ति क्या है? Young India combating Covid with knowledge technology and innovation. ये एचआरडी मिनिस्ट्री द्वारा शुरू किया गया वेब पोर्टल है, जो एचआरडी मिनिस्ट्री जितने भी प्रोग्राम चला रही है, जिनके बारे में हमने पिछले समय में चर्चा भी की, उन प्रोग्रामों को सही ढंग से चलाने के लिए, उनकी निगरानी के लिए, नियंत्रण के लिए ये युक्ति वेब पोर्टल शुरू किया गया है। अभी एचआरडी मिनिस्ट्री मंत्री कौन है दोस्तों? रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं। उन्नयन ऐप क्या है? महत्वपूर्ण है। बिहार सरकार और यूनिसेफ ने मिल करके सरकारी स्कूलों के बच्चों की पढ़ाई है तो लॉकडाउन की अवधि में जो सरकारी स्कूल हैं उनको ऑडियो वीडियो के माध्यम से सरकारी स्कूलों के बच्चों को पढ़ाई जारी रहे, इसके लिए इन्होंने उन्नयन ऐप शुरू किया है। यूनिसेफ के बारे में मैंने आपको विस्तार से एक वीडियो में चर्चा की थी, थोड़ा सा और फिर से बताना चाहूँगा। यूनिसेफ जो कि द्वितीय विश्व युद्ध में जो बच्चे और महिलाएँ पीड़ित थे उनकी सेवा के लिए अस्थायी रूप से शुरू किया गया था, जिसका उस समय जो नाम था UN International Children Emergency Fund, UNICEF, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय यूएन यूनाइटेड नेशंस अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष उस समय इसका नाम था। 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ तिरपन में इसको स्थायी कर दिया गया। जो विकासशील देश हैं वहां पे बच्चों महिलाओं की उन्नयन के लिए इसको शुरू, इसको स्थायी बना दिया गया और इसका नाम अब कर दिया गया संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, लेकिन यूनिसेफ जो संक्षिप्त नाम था इसको बरकरार रखा गया, ठीक है। 1965 में इस संस्था को नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है अपने कार्यों के लिए। और यह संयुक्त राष्ट्र का जो मुख्य अंग है आर्थिक व सामाजिक परिषद, उसका एक निकाय है, स्थायी निकाय है।
ऑपरेशन शील्ड ये दिल्ली सरकार द्वारा कोविड 19 से बचने हेतु तो एक नया प्रोग्राम है, ठीक है, operation shield. SARS CoV two ये क्या है? देखिए आपको ऑप्शन में आ सकता है कोविड 19 वायरस का नाम क्या है, तो उसका नाम है सार्स कोव टू। तो हो सकता है ऑप्शन में आपको दे सार्स को, सार्स को थ्री, सार्स को फोर या को टू करके या को थ्री करके कुछ ऐसा दे दे। तो इसका जो फुल नेम है कोरोना, नोवल कोरोना वायरस इसको कहते हैं, लेकिन जो वैज्ञानिक नाम है सार्स कोव टू, ठीक। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको बताना चाहूँगा कि मुख्य परीक्षा के लिए मैंने एक नया चैनल अपना शुरू किया है, उसका लिंक मैंने दे दिया है। अभी कोई वीडियो हालांकि उसमें नहीं आया है, लेकिन लिंक दे दिया है, आप लोग सपोर्ट करिए, उसको ज्वाइन करिए। इस चैनल पे प्रीलिम्स के लिए ही जारी रहेगा, ठीक है। इस चैनल का भी नाम बहुत जल्द चेंज होने वाला है, आ, लेकिन जारी रहेगा। हमारे ये प्रोग्राम जो है जारी रहेंगे। आप लोगों से हम राय भी लेंगे, लाइव भी आएंगे। तो बेहतर एकोमोडेशन के लिए हम किसी संस्था के साथ कोलैब कर रहे हैं, तो और ज़्यादा अच्छी सेवाएं आपको दे सकें इसी चैनल पे। ये प्रीलिम्स के लिए लेकिन रहेगा। मेंस के लिए मैंने एक नया चैनल अपना बनाया है, वो आप ज़रूर ज्वाइन कर लें, सब्सक्राइब कर लें, ताकि मुख्य परीक्षा की कक्षाएं उसमें जारी रह सकें। और इंग्लिश मीडियम के लिए अभी तक हमने कुछ स्टार्ट नहीं किया था, उसमें इंग्लिश माध्यम के जो हमारे फैकल्टी हैं वो आकर आपको पढ़ाएंगे, तो वो चैनल आप अवश्य ज्वाइन कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे आप जाएंगे और सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर देंगे, तो आप लोग वहाँ से भी हम, हाँ, हमारे जो है, हमारे जो मुख्य परीक्षा की क्लासेस हैं और अन्य जो प्रोग्राम्स वहाँ आएंगे ऑन फैकल्टी के द्वारा, वो आप ले सकेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।